हेलो दोस्तो पॉलिटेखनिक लणिंग 7-7 क्लासस में आप सभी का हर्दिक सोगत हैं दोस्तो आज किस वीडियो में मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहन देगी सर कमेश्टी का जो पॉर्सन है उसमें मोश्ट इंपॉर्टेंट चेप्टर कौन-कौन से हैं जिनको पढ़ने से हमारे अच्छे से अच्छे नमबर आप आप हैं तो दोस्तो वही मैं बताने जा रहा हूँ सबसे पहले तो मैं इस वीडियो में बता दूँ अगर आप चाहिए गुरूप एका देए चाहिए गुरूप के किसी भी गुरूप का एक्जाम देती तो वहाँ पर फिजिक्स और कमेश्टी तो common ही रहती है ठीक है और आप समझ लीजिए कि 25 इंटू 4 यानि कि आपके सो नंबर होते हैं सो नंबर में जो अभी currently topic बताऊंगा कम से कम 15 question दोस्तो गारंटी के साथ मैं आपको बता रहा हूँ कम से कम 15 question उन topic से पूछे जाते हैं अगर ये 15 question भी सही कर लेते हैं तो अगर आपके पास 8 दीन है केवल और अगर तो आपके 60 नंबर confirm हो जाते हैं इसके बाद इसी तरीके से मैंने physics and committee में भी दिया है और वो देख लें तो दोस्तों तो मैं guarantee के साथ कहता हूँ कि आपके आपको government college मिलने के confirm chances हो जाएंगे इतने अच्छे नंबर आ जाएंगे ठीक है तो सबसे पहले कमिश्टी का जो होल से लेवस है कमिश्टी में कौन कौन से chapter ने पहले मैं वो आपको बता दूँ तो देख लीजे पहला chapter विग्यानम रशायन द्रव रशायनिक सुयों के नियम पर्मान सनर्शना रेडियो एक्तिविता नभी उर्जा संयों जक्तायम रशायन की भाषा रशायनिक अबक्रिया रशायनिक गणायक गैसी नियम वैदुत रशायन अमल छारक एम लवण विलेन तत्तो का वर्गी करने एम गुण धातु जल एम जल की कठोरता प्रमुग गैसें लावण इंहन कार्बनिक योगी का वर्णी करन नाम करन फिर आपका कार्बनिक योगी के तत्तो की पैचान उनका मात्रात्मक अउकलन और दोगी कर रशायन और विसलेस्रात्मक रशायन यह तो सारे का सारे अब रहें अब मैं जो चेप्टर आपको बताऊंगा उनमें से मैं स्पेस्फिक टॉपिक भी बता दूँगा ऐसे नहीं चेप्टर में उसमें स्पेस्फिक टॉपिक कौन से पढ़ना है वो भी बताऊंगो तो दोस्तो वीडियो को प्लीज आप पूरा अच्छी तरीके से देखें आधा दूरा अब कौन कौन से पढ़नी है यहाँ पर मैं कुछ important points पहले से ही add कर दे रहा हूं कि दूस्तो अगर आप 10th के बाद हो सकता है अपने polytechnic की बढ़ने या फिर 12 के लिए 12 के बाद करने बाद करने जा रहे हों तो 10th है जो PCM के students हैं तो ठीक है जो नहीं है तो चलो कोई बात नहीं जो PCM के students उनके लिए मैं थोड़ा सा है आपर point add कर दे रहा हूँ कि उनके कुछ topic होती है या कुछ chapter होती है तो जो strong point है आपके strong chapters या units है अगर वो इन chapter में include हो रहा है जो मैंने most important है तो अच्छी बात है नहीं भी है तो भी आपको इनवे focus करना है तो अगर आप लंबे दिनों से तैरी कर रहे हैं या फिर आपके पास बहुत कम time बचा है या अगर आपके पास 8 दिन या 15 दिन भी बचा है तो भी आपको इन में sequencing topic पर focus करना है जिनके आपके अच्छे से अच्छे marks आपा है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि सबसे पहले तो आपको focus करना है organic chemistry पर यानि की carbonic racine पर जैसे इसमें question कहें से मैं आपको बताओ जिसे ethane से methane बनाना तो यह सारी चीजे तो carbonic racine को आपको बहुत इची तरीके से पढ़ लेना है यह सारा बहुत इची तरीके से carbonic वाले chapter को बहुत इची तरीके से complete करना है और इससे related आपको जो भी question practice करना तो अगर carbonic racine से जुड़ा हुआ है मैं numerical की बात नहीं करूँ मैं जो conceptual और theoretical की बात करूँ क्योंकि आप पस उतना time नहीं है कि आप numerical वाले question करने जाए मैं conceptual और most important वाले की बात करना हूँ तो आपको carbonic racine से जो भी उन पे बहुत ज़्यादा practice हो अगर आप रटा माना जाए तो अभी रटा माल लिजे मैं कोई हूँ नहीं क्योंकि अभी आपको एक्जाम निकालना है बस ठीकर बात करता हूँ जो दूसरा chapter वह आपका यह वैसे देखा जाए तो अगर आप 10th में जब पढ़ेंगो तो पहले चेप्टर भी आपको यह मिला हुआ और यहां भी तो यह भी most important चेप्टर है अमले चेप्टर है तीसरा है तत्तों का वरगी करन most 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 important चेप्टर दोस्तों मैं यह आपर लिख देता हूँ most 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 important दोस्त देखिए क्या होता है कि left to right जब जाते हैं जैसे यह आपकी periodic table है left to right जाने से आइनिक बंदता बढ़ती है गड़ती है उपर से नीचे आने पर electronic ionic तिरिज्जा जो भी तिरिज्जा घटी हैं बढ़ती है तो इस तरीके का question बहुत आते हैं वह आपको बहुत अच्छे तरीकेस अगर आप अपने समझ रख था है पहले से तो भी ठीक है रट्टा मान जो किसी भी तरीके से आपको या ऐसी तरीके से याद करना है उनके प्रमुक गैसे अपने इसे टिलीन पढ़ाऊगा, अगार्बनी रसायन में एनस्थिरी अमोनिया गैस पढ़ाऊगा, तो उसकी जैसे उसमें आ जाता है कि सड़े अंडे जैसी गंद किस से आती, किस गैस से आती, तो प्रमुक जो गैसे हैं, उनके प्रियोग क्या होते हैं, उनका गुण कैसा होता है, यह आपको पॉइंट पढ़ने है, और उनकी प्रियोग साला विधी, यह आपको अच्छे से पढ़ लेनी है, समझ में आ गया कौन को से, प्रियोग गुण और प्रियोग साला विधी, इसके बाद देखिए, आपर कोई चित्र बगएर नहीं आत है, आपके उसमें एक्जामें चित्र बगएर नहीं है, अब बात करते हैं, आप पॉलिटेखनिक करने जा रहे हैं, एक तरह से इंडरस्टी कोर्स ही है, इंजिनियर बने जा रहे हैं, तो आपको पढ़ लेना है, यहापर मैं पॉइंट बताते चलना हूँ, फिर आते हैं अब कैटली किसी में अब होते हैं, जो रेक्शन की बढ़ा देते हैं यह है, इससे ऑगर आप अमूनिया बनाते हो, तो इसमें कौन सा कैटलीस्ट उज़ता है, जब आप वनसपती तेल से डालता है घी बनाया जाता यह तो कौन सा याथ तो यह सारी चीज़ आपको बहुत ही तरीकी से कंपलीट कर लेगी पिर बात करते हैं वैदुत्रसायन में आपने जैसे फराड़ाय की नियम उसके बाद पढ़ा ही होगा तो लैंक की बाहर क्या होता है इसके बाद विद्दुत्रसायनिक स्रेणी होती है अपने पढ़ा भी ह यहां से भी आपके confirm दो question confirm होती है वैद्दूतरासायनिक स्रेणी यहां से जैसे क्या आ जाता है कि जैसे अगर आज से CU FE को replace कर पाएगा नहीं कर पाएगा यह फिर AG CU को replace कर पाएगा नहीं कर पाएगा फिर इसे से related होती है कि question आ जाएगी कि CU plus AG यह reaction होगी या नहीं होगी तो इस सब चीज़ें को बहुत जादा ध्यान रखना पड़ता है तो यह विद्दूतरासायनिक स्रेणी जो है ना उसको बहुत अची तरीके से पढ़ लेना एक नहीं होते कि आपको अच्छे से पढ़ रहे होंगे इसके बाद लास्ट में रखा है कार्बनिक योगिकों का वर्गी करण और नामकरण पहला ही टॉपिक में बता जेता हूं जिसे हम लोग बोलते हैं आयू पीएसी कंफर्म हैं आपके दोस्तों दो कोश्चन कंफर्म हैं आपके लेना कार्बनिक योगिकों का वर्गी करण और नामकरण आयू पीएसी सिधे बोलो तो आपको आयू पीएसी पढ़नी है बस और कुछ नहीं तो आपको आयू पीएसी बहुत चीती तरीके से पढ़ लेनी है एलसेप यूसेप इन सब के भी किसका क्या होता है तो बहुत चीते य अगर अभी भी आपके पास कोई डाउट है तो कमेंट सेक्षन में मुझे बता देना इसी तरीके के important वीडियो देखने के लिए प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और notification बेल को जरूर अन कर ले यहाँ पर Polytechnic से जूड़ी हर एक छोटी बड़ी जानकारी को बहुत ही अच्छी तरीके से information थोड़ी देने में एक दो घंटे डिले हो सकती है लेकिन आपको जो भी जानकारी मिलेगी अच्छी मिलेगी ठीक है ना? प्लीज दोस्तो छोटा चैनल है वस सपोर्ट करिए आप सबी लोग जितने ज़्यादा सपोर्ट करेंगे उतने ज़्यादा मैं वीडियो आपको information दे पाऊंगो जो मेरे पास experience है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वात अगर आपको वीडियो अच्छा